हेलो प्रेंट्स वेलकम टो माई यूटूब चैनल दे क्यूरियस मैंड जैसे कि अभी कल डिप्लोमा का रिजल्ट आया हुआ है और रिजल्ट को लेकि बहुत सारे इस्टुडेंट बहुत पैनिक है और बहुत परिसान है क्योंकि इस बार का जो रिजल्ट है वो ज्यादा अ यह पर्माशोटिक्स में पर्माशोटिक सेगेंड में बहुत इस्टुडेंट को क्या हुआ है तो उसको उसको लेक doctive कई स्टूडेंट पहुंजजयादा परिसान है ठिक है और कई करे इस्टूडेंट्स को स्टिटीन को ऐसा हुआ है कि उनका नंब प्रेकर 17-09 देखिए चाहे तो दुड़ाए तो दीफिये ब्लती और तो इसमें क्या होता है करते क्या रिख और मिस्टेक इधर उदर माता है एक इधर वह जाने के दूसरी बाग अगर किसी स्टुडेंट का तीन से ज्यादा बैक है या तीन बैक है तो उसको फेल माना जा रहा है और अगर किसी का दो बैक है तो क्या है उसको लिखा गया है पर्मोटेड बाई जिस सब्जेक्ट में उसका बैक है उसका बैक का सब्जेक्ट कोड लिखा और परेसान भी है तो उनको परदेने पड़ेगा या भी उनको रीच लिए कराना पड़ेगा तो इसको लेके परेसान है अब हम एके करके देखें की रीज चे, करेक्षन, रिवैल्वेशन ये क्या करेंगे बज़ों, कि तिनों मैंसे क्या करना है तो शबसे पहले देखें, अभी जीन का नमबर नहीं चड़ाएं, तो उनका करेक्शन होगा तो उनका नमबर चड़ जाएगा, और जीन का नमबर 7, 8, 9 ज़स दिखा रहा है, तो में भी उनका भी हो सकता है किसी का 18 के जगा 8 आ गया है किसी का 38 के जगा 8 आ गया है किसी का 37 के जगा 7 आ गया है तो में भी वो भी क्या होगा जैसे तो कुम सी कम यह रहेगा किया हो जाएंगे इस चीज को ध्यान परकिएगा your ज buck लगे है तो अगर सचग तो कियो कि में भी हो सकता है अगर इस पास हो जाएं तो क्या है दो ही बैग बचेंगे और दो बैघ में क्या है अगर किसी को तीन व्हभर्ण होता है थिक है अब आती है बाद रीचिक की तो आपको इसे के लिए ज्यादा परिशान नहीं होना है, रीचेक से कभी अभी डेट आने वाला है बेटी येगा, में भी हो सकता है इस मन्त के लाश्ट तक आजाएं, या फिर इस मन्त के खतम होने तक की डेट आजाएं, जैसे नेक्स्ट मन्त के स्टार्टिंग में आजाएं, तो इसके लिए ज्यादा परि करा लेना है ठीक है अच्छा एक चीज और इस बार के रिजल्ट के देखते हुए मैं आपको यह चीज बताऊंगा जो इस्टुडेंट पास है तो ज्यादा परिशान नहों और ज्यादा इदर इदर खटपट ना करें वह जिस हिसाब से पास है पास रहें रिचेक की चक्र मे तो आपको क्या करना है रिचेक भी उसी स्टुडेंट को कराना है जिसको लग रहा है कि वह पास हो जाएगा उसको क्या करना है तभी रिचेक कराना है ठीक है और ज्यादा इसमें पैनिक होने की ज़रूद नहीं है जिन इस्टुडेंट को अगर एक बैक लगा है तो कोशि कि अगले महिने की स्टार्टिंग में जरूरी डेट आएगा और अगर जिनका एक में बैक ही है तो उनको पेपर देना पड़ेगा ठीक है तो यह इस चीज़ को आप ध्यान में रखिए और हम कहेंगे कि ज्यादा परेशान नहों यह इस बार का रिजन्ट बहुत ही ज्यादा करते रहें अपना और इसमें आपका एकजिट एकजाम भी आने वाला है तो उसकी क्या करें तैयारी करें उसको लेकि लगने कि जादा परइसान ना हो बाकि जिन सकेंडियर वालों के लिए ज्यादर परिसानी की बात है क्योंकि सकेंडियर वाले जो हैं उनका कोई option ही नहीं बच रहा है अगर तीन चार subject में फेल है तो फेल ही है उनका यह भाई भी लग गया मतलब year back लग गया लेकि जो first year में उनका तो चलिए कम से कम यह है कि अगर तीन वालों के लिए बहुत ज्यादा difficult की घड़ी आ गई है तो उनको अपने आपको धैरे रखना है अगर उनको लगता है कि हां back paper भी भर सकते हैं तो back paper के भी time आएगा उसको भरें और exam qualify करें और फिर अपने exit exam के लिए भी proper तरीके से तयारी करते रहें ओके ध अन्यवाद